TRANSMISSION WIRING जो होता है ना, वो TRANSMISSION WIRING क्या होता है? ट्रांसमिशन का मतलब होता है ट्रांसफर करना, डाटा ट्रांसफर करना, ठीक है ना। इन जो भी सिस्टम के अंदर में इंफॉर्मेशन है उसको पूरे सिस्टम के अंदर में, वीआरवी जो सिस्टम है उसके अंदर में, सबके अंदर में जो है डाटा को ट्रांसमिशन करना, उसको किसमें देना, आउटडोर तक देना। यानी आउटडोर जो हमारा मास्टर यूनिट है, यानी कि वो टोटल जो हमारा हीट लोड है, उस हीट लोड के हिसाब से जो सिस्टम काम कर रहा है उस सिस्टम के अंतर्गत में जो है कितना लोड चाहिए, कितना मतलब पावर कंजप्शन होने वाला है, कितना हीट लोड के हिसाब से कूलिंग इफेक्ट होने वाला है। तो जितने भी जो इंडोर यूनिट हैं ये कनेक्टेड रहते हैं TRANSMISSION WIRING के माध्यम से। अब TRANSMISSION WIRING हर एक कंपनी का अलग-अलग होता है, लेकिन इसके अंदर में जो हमको समझना है बेसिकली वो क्या समझना है कि TRANSMISSION WIRING डेकन वीआरवी के अंदर में उसका कोड होता है अलग अलग, जिससे अपन वायर करते हैं। अगर हम लाइन न्यूट्रल लगाते हैं तो क्या लिखा था, एल वन न्यूट्रल अर्थ ऐसा लिखा रहता है ना। थ्री पी एस में क्या लिखा, line to line three line, है ना, ऐसा लिखा रहता है। ऐसे TRANSMISSION WIRING में लिखा रहता है एफ वन एफ टू, और इसमें एफ वन एफ टू में ही कनेक्ट करके हमको सारे जो जितने भी जो हमारे इंडोर यूनिट्स हैं उससे हमको कनेक्टेड करना है। जीतू भाई कहाँ गए? ठीक है, तो TRANSMISSION WIRING करने के लिए क्या होता है, सिंपली हमारे हर एक पीसीबी बोर्ड के अंदर में जैक होता है, जैसे पावर सप्लाई जैक होता है ना, जब हम कनेक्टेड करते हैं वैसे ही सभी के अंदर में रहते हैं। और ये जितने भी जो जैक्स होते हैं इसमें वीआरवी के अंदर में, डेकन के अंदर में एफ वन एफ टू होते हैं जो इंडोर से आते हैं और सारे इंडोर से होते हुए फिर आउटडोर से कनेक्टेड रहते हैं। और आउटडोर से कनेक्टेड एफ वन एफ टू होने के बाद जो स्लेव यूनिट होते हैं, जो अनदर एक्स्ट्रा जो आउटडोर यूनिट होते हैं, उसमें क्यू वन क्यू टू के साथ में ये कनेक्टेड होते हैं। अब जब भी कोई भी, जैसे आपको मैंने बताया था you four error code आता है कभी भी ट्रांसमिशन से रिलेटेड, तो जहां हमको क्या चेक करना है कि जितने भी जो हमारे इंडोर यूनिट है, अब कहीं पे भी अगर कोई चीज मिस होएगा तो क्या होगा कि अगर कहीं पे भी कोई इंडोर यूनिट अगर मान लीजिए अगर बंद है, कोई भी इंडोर यूनिट बंद है, तो उससे क्या होगा कि पावर सप्लाई ऑफ होने की वजह से कम्युनिकेशन ट्रांसमिशन डाटा वहां पे वो मिसमैच बताएगा। तो हमारा जब भी डाटा जो भी है वो जितने भी इंडोर यूनिट है सारे ऑन होने चाहिए। जब भी अगर ये you four error code आता है तो हमको चेक करना चाहिए कि जो एफ वन एफ टू है उसमें आउटडोर यूनिट के अंदर में जो वोल्ट है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो वायरिंग वगैरह ट्रांसमिशन के बारे में आप देख रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है या कोई क्वेश्चन है तो बताइए TRANSMISSION WIRING को लेके।
हाँ जी एकदम बिल्कुल सर जी। यो जो F one F two indoor से आया और क्यू वन क्यू टू और अदर स्लेव यूनिट में गया, तो यही रहते ना मास्टर यूनिट यही रहते ना सर जी?
हम्म।
वापिस बोलो, क्या बोले आप?
जो इंडोर से एफ वन एफ टू आया वायर और उसको उसमें कनेक्ट किया और उससे फिर क्यू वन क्यू सी थे क्यू वन क्यू टू और उस अदर उसमें दे दिया कनेक्शन के लिए स्लेव यूनिट में।
हम्म हम्म। स्लेव यूनिट में, स्लेव यूनिट में।
तो यही यही होगा ना सर जी, मास्टर यूनिट को एस के बोलते हैं ना सर जी?
देखो क्या है, मास्टर यूनिट की जो पहचान होती है ना, वो पहचान क्या होती है कि जो जितने भी जो इंडोर यूनिट है ना, इंडोर यूनिट से जो भी एफ वन एफ टू आएगा वो सिर्फ मास्टर यूनिट में ही कनेक्टेड रहेगा। अगर एक सिंगल आउटडोर है, अगर एक सिंगल आउटडोर है तो हमको जरूरत पहचानने की यही नहीं है कि कौन सा मास्टर है और कौन सा स्लेव यूनिट है, है ना।
अच्छा। हाँ जी जी।
लेकिन दो एक से ज्यादा अगर आउटडोर यूनिट है तो हमको ये पता करना है कि जो भी हमारा मास्टर यूनिट होएगा उसके अंदर में F one F two connected रहेगा, और F one F two connected होने के बाद जो स्लेव यूनिट होएगा उसके अंदर में Q one Q two connected रहेगा। और जितने भी जो इंडोर यूनिट है सारे इंडोर यूनिट से F one F two connected होके हमारे आउटडोर यूनिट के अंदर में आएगा।
समझ गया सर।
अब जब भी अगर मान लीजिए अगर ट्रांसमिशन एरर आता है तो ट्रांसमिशन एरर आने का मतलब क्या है कि जितना भी हमारा इंडोर यूनिट लूपिंग हो रखा है एफ वन एफ टू से जो हमारा टोटल वायर आ रहा है उसमें कहीं ना कहीं मिसमैच हो रहा है, या फिर कहीं ना कहीं पे हमारा जो वायर है डिसकनेक्टेड है, जो पावर सप्लाई नहीं जा रहा है। अगर आप सीरीज के अंदर में सौ बल्ब लगा दें, एक तरफ से लाइन न्यूट्रल देंगे, बीच में अगर कोई पचास नंबर का अगर बल्ब नहीं जल रहा है, या फिर जो लास्ट में जो आपको वोल्ट आना चाहिए टू हंड्रेड थर्टी वोल्ट अगर नहीं आ रहा तो कहीं ना कहीं मिस होगा, तभी तो नहीं आएगा ना। तो जहाँ पे भी हमारी ट्रांसमिशन के अंदर में एरर आता है इसका मतलब है कहीं ना कहीं मिस हो रहा है वो। तो मिस होने के लिए कहाँ हो रहा है उसको चेक करने के लिए हमको जितने भी इंडोर यूनिट है सबसे पहले उसका पावर सप्लाई ऑन करना चाहिए, और आउटडोर यूनिट के अंदर में चेक करना चाहिए कि एफ वन एफ टू के अंदर में वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर उसमें ट्वेंटी फोर वोल्ट आ रहा है तो मतलब सिस्टम के अंदर में ठीक है। अगर उसके बाद भी अगर एरर आ रहा है तो ये कम्युनिकेशन एरर है, इसको हम रीसेट करने के बाद या पावर सप्लाई पाँच मिनट दस मिनट पंद्रह मिनट ऑफ करने के बाद रीस्टार्ट करके भी इसको रिसॉल्व कर सकते हैं। या फिर जो हमारा जो वायर है उस वायर के अंदर में उसका एक बार, वैसे तो रनिंग प्रोजेक्ट के अंदर में स्टार्टिंग फेसेस में you four error code आते हैं अधिकतर, लेकिन जो है अगर रनिंग प्रोजेक्ट में दो तीन साल पाँच साल पुराना प्रोजेक्ट है उसके बाद भी अगर कहीं you four आ रहा है तो कहीं वायर डिसकनेक्टेड हो सकता है, या कहीं वायर लूज हो सकता है, या फिर कहीं पे जो वायर टच हो सकता है जिससे कि उसका जो वोल्ट है वो डिवाइड हो रहा है। तो इस तरीके से हमको प्रॉपर तरीके से वायर को चेक करना चाहिए, तो हम ये कम्युनिकेशन एरर को रिसॉल्व कर सकते हैं। ये समझ में आया आपको जो कम्युनिकेशन एरर जो you four है ट्रांसमिशन से लेके उसको कैसे रिसॉल्व कर सकते हैं? तो क्वेश्चन है इसमें?
है ना?
जी सर।
सर एक सिक्स फ्लोर पे जोन थ्री में जो हमारा मेन है ढाई सौ का जा रहा था, ठीक है, वहाँ कुछ फायर के पाइप और स्प्रिंकलर वगैरह आ रहे, तो मैंने ऑफसेट मार के सीधा राइजर में बना दिया, कोई प्रॉब्लम।
हाँ जी बोलिए। हाँ जी। हम्म।
वैसे भी वो शिफ्ट हुआ है पाइप, इधर वॉल की तरफ से उधर हो, ठीक है।
तो उसको शॉप वो एजबिल्ड में चेंज कर लिया।
वो कर- वैसे भी यहाँ यहाँ कोई ओपनिंग आ रही है सर, समझ नहीं आ रहा, कुछ होगा सिविल का यहाँ पे।
ये वैभव भाई मैंने सोचा अपने से बात कर रहे हैं, ये फोन पे बात कर रहे लगते हैं <laughs> है ना।
मैं भी वही सोच रहा था।